आप देख रहे हैं amaze now. Ganga, Jamuna, Rapti और गोमती के तटवर्ती इलाकों से खबरें आप तक। gorakhpur जनपद में बांसगांव इलाके के बहोरवा गांव में 4 दिन से लापता 7 वर्षीय बच्चे की बेरहमी से हत्या का मामला सामने आया है। बुधवार की सुबह उसका शव घर के पीछे झाड़ियों में पड़ी मिली। बच्चे के मुंह में कपड़ा ठूंसा गया और दोनों हाथ कपड़े से बंधे हुए थे। बांसगांव के बरोहवा गांव में बड़ी संख्या में पुलिस बल की मौजूदगी इस बात की गवाही दे रही है कि इस गांव में कोई अप्रिय हृदय विदारक घटना हुई है। दरअसल इस गांव का 7 वर्षीय लक्ष्य 2 अप्रैल से रहस्यमय ढंग से गायब हो गया। काफ़ी खोजबीन के बाद जब वह नहीं मिला तो परिवार वालों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। पुलिस ने गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज किया और खोज में लग गई। लेकिन बुधवार सुबह कुछ महिलाएं जो खेत की ओर गई थीं, दुर्गंध आने पर उन्होंने झाड़ियों में बच्चे का सड़ा गला शव देखा। बच्चे के मुंह में कपड़ा ठूंसा था और हाथ पीछे बंधे हुए थे। महिलाओं ने इसकी सूचना गांव में दी तो पूरे गांव में हड़कंप मच गया। लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। आनन फानन में पुलिस के आला अधिकारी भी मौके पर पहुंच गए। मामले की पड़ताल शुरू हो गई। हालांकि परिजनों ने किसी से दुश्मनी और फिरौती मांगे जाने से इनकार किया है। वहीं पुलिस हर पहलुओं को ध्यान में रखकर वजह तलाशने में जुटी हुई है। घटनास्थल पर डॉग स्क्वाड और फॉरेंसिक टीम भी बुला ली गई। एसएसपी ने घटना के खुलासा और आरोपितों की गिरफ्तारी के लिए एसएसपी साउथ के नेतृत्व में 3 टीमें गठित की हैं।
गांव के पास ही एक खेत में तालाब के पास मिला, जिस पर मौके पर सभी आला अधिकारी पहुंचे हैं। फॉरेंसिक और डॉग स्क्वाड की टीम भी आई है। जो शव है उसको कब्जे में लेके पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया है और इसमें 3 टीमें गठित की गई है एसपी साउथ के नेतृत्व में, जो कि इसके अनावरण में लगी है और शीघ्र ही इसमें आगे कार्रवाई की जाएगी।
फिलहाल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और 3 पहलुओं को ध्यान में रखकर जांच कर रही है। पुलिस को शक है कि कहीं उसकी हत्या फिरौती के लिए तो नहीं की गई या फिर पुरानी दुश्मनी हत्या की वजह तो नहीं बनी। फिलहाल वजह चाहे जो भी हो, लेकिन 2 बहनों के बाद सबसे छोटे लक्ष्य की मौत ने घर वालों को सदमे में डाल दिया है।
थाना बांस गांव में 3 दिन पूर्व एक 6 वर्षीय बालक गुम हो गया था घर से, जिस पर कि पुलिस ने तत्काल कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज किया और तलाश करवाई। पिछले 3 दिनों से पुलिस, गांव के सभी लोग और परिवारजन बच्चे की तलाश कर रहे थे। इसी क्रम में आज सुबह बच्चे का शव गांव के पास ही एक खेत में तालाब के पास मिला, जिस पर मौके पर सभी आला अधिकारी पहुंचे हैं। फॉरेंसिक और डॉग स्क्वाड की टीम भी आई है।
जो शव है उसको कब्जे में लेके पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया है और इसमें 3 टीमें गठित की गई है एसपी साउथ के नेतृत्व में, जो कि इसके अनावरण में लगी है और शीघ्र ही इसमें आगे कार्रवाई की जाए। अभी परिजनों द्वारा किसी के खिलाफ कोई तहरीर नहीं दी गई है, ना कोई शंका जाहिर की गई है। पुलिस ने सभी विकल्प खुले रखे हैं और सभी संभावनाओं को देखते हुए पुलिस कार्रवाई कर रही है और शीघ्र ही इसका अनावरण किया जाएगा।
बांसगांव से पंकज श्रीवास्तव की रिपोर्ट। आप देख रहे हैं amaze now.